तो ये है tata tiago i CNG। इस वीडियो में आज हम इसी कार के बारे में बात करने वाले हैं। क्या क्या फीचर्स आपको इस कार के इंटीरियर एक्सटीरियर में ऑफर करे जाते हैं, जो भी जो भी सब कुछ होता है इस कार के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। वो कुछ इस तरह की मिल जाएगी आपको कीज में, एक रिमोट सेंटर लॉकिंग वाली की मिल जाएगी और एक बेसिक की मिलने वाली है इसमें। तो ये कार खड़ी है मंगलम ऑटो वर्ल्ड पर। अगर आपको कोई भी टाटा की कार खरीदनी है तो आप इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इनके कॉन्टैक्ट की डिटेल्स आपके स्क्रीन पर शो रही होंगी। अगर आपको tata tiago ये वाली कार चाहिए तो आपको हैंड टू हैंड मिल जाएगी। ये वाली कार इनके शोरूम पर अवेलेबल है। तो स्टार्ट करता हूँ मैं इस कार की फ्रंट प्रोफाइल से। कुछ इस तरह की आपको इस कार में हेडलाइट मिल जाएगी। प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिलने वाले हैं आपको उसकी हेडलाइट में। लो बीम के लिए आपको हेलोजन बल्ब मिल जाएगा और इंडिकेटर में भी आपको इसमें हेलोजन बल्ब मिलने वाला है। और बीच में आपको एक टाटा का लोगो मिल जाएगा और इसकी ग्रिल में आप जैसे आप देखते हैं ट्राई एरो डिजाइन बना हुआ है। और एक हेडलाइट से लेकर दूसरी हेडलाइट आपको इस क्रोम की स्ट्रिप देखने के लिए मिल जाती है, जो फ्रंट प्रोफाइल के लुक को काफी ज्यादा एनहेंस कर रही है। और जहां पर tata tiago i CNG लिखा हुआ है वहां पर आपको नंबर प्लेट की स्पेस दी गई है और फोग लैम्प्स मिलने वाले हैं आपको। ये जो tata tiago i CNG है इसका टॉप वेरिएंट है। तो वही कुछ इस तरह का है इस कार की फ्रंट प्रोफाइल। अब बात कर लेता हूँ इस कार की साइड प्रोफाइल के बारे में। 15 इंच के आपको इस कार में एलॉय व्हील्स मिल जाएंगे कुछ इस तरह के, जो कि देखने में बहुत बढ़िया लगते हैं। कुछ इस तरह का ओ मिल जाएगा। इंडिकेटर आपको इस कार के ओ पर मिलने वाला है। इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल और ऑटो फोल्डेबल आपको उसमें मिल जाएगा। अगर आप अपनी कार को लॉक या फिर अनलॉक करते हैं तो आपका जो ओ है ये फोल्ड या फिर अनफोल्ड होएगा। वो कुछ इस तरह के मिल जाएंगे आपको इस कार के डोर हैंडल्स। क्रोम का यूज करा गया है इसके डोर हैंडल्स पर। और बी पिलर आपको इस कार में ब्लैक कलर का दिया जाएगा। और कुछ इस तरह की लगती है इस कार की साइड प्रोफाइल। अब बात कर लेता हूँ इस कार की बैक प्रोफाइल के बारे में। हाई माउंट स्टॉप लैम्प मिल जाएगा आपको। सीएनजी की बैजिंग मिलने वाली है इसके ग्लास पर। वोकल फॉर लोकल लिखा गया है। रेयर वाइपर, डिफोगर, बोसर आपको सब कुछ मिल जाएगा। और कुछ इस तरह की मिल जाएगी आपको इस कार में टेल लाइट, हेलोजन बल्ब मिल जाएगा आपको इंडिकेटर और बैकलाइट में। और बीच में आपको एक बड़ा सा टाटा का लोगो मिल जाएगा। नीचे की साइड स्पेस देकर tiago लिखा गया है। और आपको उससे नीचे की साइड आपको क्रोम की स्टेप मिलने वाली है। रेयर पार्किंग सेंसर्स मिल जाएंगे नीचे की साइड। और कुछ इस तरह की लगती है इस कार की बैक प्रोफाइल। इस कार में आपको बढ़े सिक्सटी एट एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। और क्या क्या डायमेंशन है इस कार की वो आपकी स्क्रीन पर शो रही होंगी। तो ये कुछ इस तरह का था इस कार का एक्सटीरियर लुक। क्या क्या मिलता है आपको वो तो मैंने आपको दिखा दिया एक्सटीरियर में। तो चलिए फिर मैं आपको इस कार का इंटीरियर दिखा देता हूँ, क्या क्या फीचर्स आपको इस कार के इंटीरियर में ऑफर करे जाते हैं।
और कुछ इस तरह का है इस कार का डोर। डुअल थीम कलर में मिल जाएगा आपको। डोर ओपनर जो रहेगा वो आपको सिल्वर कलर का मिल जाएगा। नीचे की साइड आपको पावर विंडो कंट्रोल्स मिल जाएंगे और आप अपने ओ को यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। वाटर बोतल के लिए नीचे की साइड स्पेस दिया जाएगा और थोड़ा बहुत अगर आपको डॉक्यूमेंट रखना है तो आप रख सकते हैं। स्पीकर मिल जाएंगे आपको चारों डोर में। Driver side seat height adjust का ऑप्शन आपको मिलने वाला है और अपनी सीट को आगे पीछे कर सकते हैं यहाँ से। तो जैसे आप देखते हैं कुछ इस तरह का मिल जाएगा आपको इस कार का स्टीयरिंग व्हील। यहाँ पर आपको टाटा का लोगो मिलने वाला है। स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स आपको मिल जाएंगे। आप इसको टिल्ट एडजस्ट अपने स्टीयरिंग व्हील को कर सकते हैं। कुछ तरह का लगता है। तो कुछ इस तरह का मिल जाता है आपको इस कार में इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। आरपीएम मीटर आपको यहाँ पर मिल जाता है। जैसे आप देख सकते हैं बीच में आपको एक स्पीडोमीटर मिल जाएगा और जो एमआईडी दी गई है इसमें बड़े साइज की दी गई है, जिसमें आपको थोड़े से अलर्ट लाइट्स भी मिलती रहती है। वो कुछ इस तरह का लगता है इस कार का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जो कि देखने में काफी बढ़िया और स्पोर्टी फील आपको करा देगा। और यहाँ पर आपको स्टिक्स मिल जाती है, इससे आप अपने ट्रिप ब्रिप को लगा सकते हैं। और इस तरह का आपको इस कार में इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलने वाला है। सेवन इंच का मिल जाएगा आपको, हरमन का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाएगा। यहाँ पर आपको कुछ बटन्स मिल जाएंगे और CNG का यहाँ पर आपको एक बटन मिल जाएगा, जिससे अगर आप इसको प्रेस करेंगे जो आपकी जो कार है वो CNG पे चलने लगेगी। और कुछ यहाँ पर आपको एक हजार लाइट का बटन मिल जाएगा। दो एसी वेंट आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं और क्रोम इंसर्ट आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। और जो रहेगा ये आपको पियानो ब्लैक फिनिश में मिलने वाला है। वो क्लाइमेट कंट्रोल एसी आपको मिल जाएगी यहाँ पर, जिसको आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको एक यूएसबी का पोर्ट मिल जाएगा। ट्वेल्व वोल्ट का यहाँ पर आपको पावर सॉकेट मिलने वाला है। और यहाँ पर आपको कुछ थोड़ा सा स्पेस दिया जाएगा, अगर आपको सामान कैरी करना है तो आप यहाँ पर रख सकते हैं। और कुछ इस तरह का मिल जाएगा आपको इस कार का गियर नो फाइव गियर मैनुअल ट्रांसमिशन में रहने वाली है कार। इस पर आपको कोई भी सिल्वर या फिर क्रोम का इंसर्ट देखने के लिए नहीं मिलेगा, ब्लैक में देखने के लिए मिल जाता है, पर लेकिन यहाँ पर आपको पियानो ब्लैक फिनिश देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पर आपको व्हाइट एंड ब्लैक कलर के आपको थीम में इसका इंटीरियर देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि कुछ इस तरह का लगता है इस कार का। और एसी वेंट तो मैंने आपको मिडिल वाले दिखा दी, यहाँ पर भी आपको क्रोम देखने के लिए मिल जाता है। और ये रहा कोपेसन साइड वाला एसी वेंट, यहाँ पर भी आपको क्रोम देखने के लिए मिल जाता है। और ड्राइवर साइड का एसी वेंट आपको कुछ इस तरह का मिल जाएगा, यहाँ पर भी आपको क्रोम साइड देखने के लिए मिल जाते हैं। मैंने आपको और तो बता ही दिया, यहाँ से अपने ओ को एडजस्ट कर सकते हैं। और कुछ इस तरह का मिल जाता है आपको इस कार का I R B M. Driver side का सनवाइजर आपको उस तरह का मिल जाएगा, वैनिटी मिरर आपको इसमें नहीं मिलने वाला है। और कोपेसन साइड वाला सनवाइजर आपको उस तरह का मिल जाएगा, वैनिटी मिरर आपको यहाँ पर मिलने वाला है। और डोर्स में आपको इसके स्पीकर्स मिल जाएंगे, ट्वीटर्स मिलने वाले हैं आपको। और ये रहा कोपेसन साइड वाला डोर, यहाँ पर आपको पावर विंडो कंट्रोल्स मिलने वाले हैं। वाटर बोतल के लिए स्पेस मिल जाएगा, थोड़ा डॉक्यूमेंट रखने के लिए भी आपको स्पेस मिल जाएगा। और कुछ इस तरह की आपको इसमें सीट्स मिलने वाली है, कुछ इस तरह की मिल जाएंगी सीट्स। और हैंड ब्रेक ये रहा, वो कप होल्डर आपको यहाँ पर मिल जाएंगे दो। और कुछ थोड़ा सा स्पेस आपको यहाँ पर दिया जाएगा। और फिर आपको पीछे की साइड भी थोड़ा सा स्पेस इस कार में मिलने वाला है।
तो भाई कुछ इस तरह का लगता है इस कार का फ्रंट सीट पर बैठकर क्या क्या फीचर्स आपको मिलते थे वे तो मैंने आपको बता दिए। तो चलिए फिर मैं आपको इस कार की बैक सीट पर चलकर दिखाता हूँ फिर कितना स्पेस आपको वहां पर मिल जाएगा। जो ड्राइवर सीट है मैं उसको अपनी हाइट के हिसाब से एडजस्ट कर देता हूँ, फिर मैं आपको दिखा दूंगा फिर कितना स्पेस आपको वहां पर मिलने वाला है। और कुछ इस तरह का मिल जाएगा आपको इस कार का बैक डोर। जो डोर ओपनर रहता है वो आपको क्रोम कलर में मिल जाएगा। पावर विंडो आपको चारों डोर्स में मिलने वाली है। नीचे की साइड आपको वाटर बोतल के लिए स्पेस दिया जाएगा और स्पीकर मिल जाएगा आपको। तो कुछ इस तरह का मिल जाता है आपको इस कार का बैक सीट पर बैठकर और कुछ इतना स्पेस आपको मिल जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं स्पेस काफी बढ़िया मिल जाता है आपको। और एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको फ्रंट में भी मिल जाएंगे, पर लेकिन आपको बैक में इसके एडजस्टेबल हेडरेस्ट नहीं मिलेंगे। बैक में आपको फिक्स्ड हेडरेस्ट मिलने वाले हैं। यहाँ पर रेयर में आपको कोई भी एसी वेंट नहीं मिलने वाला है, बस आपको यहाँ पर कप होल्डर मिल जाएगा। यहाँ पर आपको केबिन में एक लाइट मिलने वाली है और कुछ इस तरह का लगता है बैक सीट पर बैठकर फ्रंट डैशबोर्ड कार का काफी बढ़िया लगता है। कुछ तरह का लगता है क्रोम यहाँ पर मिल जाएगा, ट्विटर मिलने वाला है, पावर विंडो मिल जाएगी, स्पीकर मिल जाएगा, वाटर बोतल के लिए स्पेस मिल जाएगा आपको। तो भाई चलिए फिर मैं आपको इस कार का फिर बूट दिखाता हूँ, फिर आपको कितना बूट स्पेस मिल जाता है इस कार में। तो चलिए फिर मैं आपको इसका बूट खोलकर दिखाता हूँ। आपको बूट खोलने के लिए यहाँ से पुल करना पड़ेगा, आपके जो कार का बूट है वो ओपन हो जाएगा। या, या फिर अगर की से खोलना चाहते हो आपको की के लिए भी स्पेस दिया जाएगा। यहाँ पे आप यहाँ पे की लगाकर भी खोल सकते हैं इस कार के बूट को। तो वैसे आप देखते हैं इस कार में आपको 242 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है, पर लेकिन CNG किट लगने के बाद जैसे आप देखते हैं आपको बूट तो बिल्कुल भी नहीं मिलने वाला है। अगर आपको थोड़ा बहुत बूट स्पेस चाहिए तो CNG किट के नीचे की साइड आपको थोड़ा बहुत बूट स्पेस मिल जाता है। अगर आपके पास छोटे बैग्स हैं तो आपके CNG किट के नीचे की साइड आ जाते हैं और ऊपर की साइड आपको पार्सल ट्रे मिल जाएगी। तो इस कार में आपको 1200 सीसी का इंजन मिल जाता है जो कि 72 bhp की पावर जनरेट करता है, 95 Nm का टॉर्क जनरेट करता है और इस, और इसी के साथ आपको इस कार से 19 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज मिल जाती है। अगर आप इसको CNG चलाते हैं तो आपको इजीली इससे 30 किलोमीटर पर केजी के हिसाब से माइलेज मिल जाएगी। और बात करता हूँ इस कार के प्राइस के बारे में। इस कार का जो प्राइस है वो seven lakh seventy thousand rupees है एक्स शोरूम। अगर आपको तो मैं कुछ इस तरह का था tata tiago i CNG का बुक राउंड। क्या क्या फीचर्स आपको इस कार के इंटीरियर एक्सटीरियर में ऑफर करे जाते थे वे तो मैंने आपको बता दिए, और जो भी प्राइस था इस कार का वो भी मैंने आपको बता दिया। अगर बात करता हूँ इस कार के कॉम्पिटिशन के बारे में तो इस कार का जो कॉम्पिटिशन आपको CNG में आपको काफी सारी कार्स देखने के लिए मिल जाती है। मारुति के सबसे ज्यादा आपको कार इसमें देखने के लिए मिल जाती है, जैसे वैगनार हो गई, स्विफ्ट हो गई, या फिर और कार्स भी आपको देखने के लिए मिल जाती है सेगमेंट में। पर लेकिन अगर आपको कोई ऐसी कार चाहिए जो आपको माइलेज भी ज्यादा दे दे और सेफ्टी भी आपको उस कार में मिल जाए तो मैं आपको प्रीफर करूंगा कि आप tata tiago को ही कंसिडर करना अपनी लिस्ट में, क्योंकि इस कार में आपको 4 स्टार सेफ्टी रेटिंग मिल जाती है। तो चलिए फिर वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। अगर आपको फ्यूचर में ऐसी वीडियोस देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, या फिर आपको किसी और कार का वॉक राउंड देखना है तो वो मैंने अपने चैनल पर डाल रखा है, आप वहां से जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद।